फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के मार्केट अपडेट सेशन में आपका स्वागत है। गुरुवार को शेयर बाजार भारी गिरावट पर बंद हुआ। Bombay Stock Exchange का index Sensex 1.02% की गिरावट के साथ 394.4 points नीचे 38,220.39 के लेवल पर बंद हुआ। वहीं National Stock Exchange का Nifty 0.84% नीचे 96.2 points की गिरावट के साथ 11,312.2 के लेवल पर बंद हुआ। आज सुबह शेयर बाजार की शुरुआत जोरदार गिरावट के साथ हुई थी। Sensex 393.86 points यानी 1.02% नीचे 38,220.93 के लेवल पर खुला था। वहीं Nifty 0.96% यानी 109.96 points की गिरावट के साथ 11,299.3 के लेवल पर खुला था। दिग्गज शेयरों की बात करें तो आज NTPC, ONGC, Coal India, BPCL, Zee Limited, IOC, Hindalco, Hero MotoCorp, Cipla, Tata Steel और गेल के शेयर्स हरे निशान पर बंद हुए। वहीं HCL Tech, Doctor Reddy, Shree Cement, Britannia, Tech Mahindra, Bajaj Finance, Asian Paints, Maruti, Hindustan Unilever और ग्रासिम के शेयर्स लाल निशान पर बंद हुए। सेक्टोरल index पर नजर डालें तो मेटल, फार्मा, मीडिया और रियल्टी हरे निशान पर बंद हुए। वहीं bank, PSU bank, finance service, private bank, auto और एफएमसीजी लाल निशान पर बंद हुए। टॉप गेनर्स एंड लूजर्स, अगर बात करें Nifty 50 में टॉप गेनर्स की तो एनटीपीसी में 6.81%, ओएनजीसी में 3.27% और कोल इंडिया में 2.57% की बढ़त रही। अगर बात करें टॉप लूजर्स की तो इसमें टाटा मोटर्स में 2.76%, एचडीएफसी में 2.34% और एक्सिस बैंक में 2.08% की गिरावट दर्ज हुई। अगर बात करें Sensex में टॉप गेनर्स की तो एनटीपीसी में 6.87%, ओएनजीसी में 3.33% और पावर ग्रिड कॉर्प में 2.11% की बढ़त रही। Sensex टॉप लूजर्स में एचडीएफसी में 2.35%, एक्सिस बैंक में 2.06% और भारती एयरटेल में 1.98% की गिरावट दर्ज हुई। यहाँ पर हमारा मार्केट अपडेट सेशन समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए thank you.